हां जी सच्छे एकाल गेम चेंजर्स सक्सेस दारा चैनल ते आप सब दा जी आया नू ओ जगा जिते सिख कम्मिनिटी इंस्पायर होन ले यों दी है सब तो पहला एक गुड नियूज तो अडे सब दे प्यार ते सपोर्ट दा सदका अपने चैनल सक्सेस दारा ने दासजार सस्क्राइबर दे माल्स्टोन नू पार कर लिया है इस दे लई आप सब दा दिल दियांगे रहे यानल बहुत बहुत तानवाद ते जे तुसी हजेवी सस्क्राइब नहीं किता तो तुसी बहुत कुछ मिस कर रहे हूँ हाँ जी बिलकुल ठीक पड़या तो सी थमनिल विच आज गल करांगे पहले सिक्राजदी सर्जना करने वाले महान जर्नेल बाबा बंदा सिंग जी बहादर दी जे कर काल चकर वल वेख्या जावे ता समा बहुत ही थोड़ा लगदा है पर जे बाबा बंदा सिंग बहादर दीया प्राप्तियां वल वेख्या जावे तो दुनिया दे इताहस विच शाइदी कोई दान दा जर्नेल होया हुगा जो एने कट समय विच एक लहर नू खड़ा करदा है उस लहर नू पूरे सिक्र तक लेके जानदा है उस लहर दा सदका पहले सिक्राज दी सिर्जना करदा है ते फिर उस से लहर दे सिधानता दे चल दें शहीदी पा जानदा है अटने थोड़े समय विच एशिया दे सब तो वडे राज़दीया जड़ा पूट देना बिल्कुल उना दी हिक दे उते सिक राज़ दा पर्चम चुला देना सच मुच एक हरान कर देन वाली गल है बाबा बंदा सिंग जी बहादर बारे जिनने वी सिक्के बंद सोर्स यानि के अथेंटिक मैनुस की पसनू मेल दिया हन ओ सारियां ही फारसी पाशा विच हन बेशक फारसी पाशा विच लिखियां लिखतां विच बाबा बंदा सिंग जी बहादर बारे कुटा लाणती यानि के जिनने वी माड़े शब्द की से दुश्मनली वरते जा सक दे हन खुल के वरते गए हन पर जे साडे कोल फारसी दियां लिखता ना हून ता साडे कोल बाबा बंदा सिंग बहादर दा इताहास ही नहीं है जेकर सनू इतहास दा क्रोनोग्राफिक फेस यानि के तरीक बद इतहास चाईदा है ता सनू मजबूरी विच फार्सी लिखता वल जाना ही पेंदा है एना फार्सी लिखता नू शान के गुर्मु की लिपी विच अदब सितकार नल कौम दे समने पेश करन्दा मान पदम विभूशन समानित डक्टर गंडा सिंग जी हुना नू जान्दा है सो आज दे विडियो दा जादा तर पार्ट असी डक्टर गंडा सिंग जी हुना दी बुक दा बंदा सिंग बहादर विचों ही लिया है नाल ही इतासिक तत थोड़े होर जादा क्लियर कर लई असी ओस समय दे सरकारी दस्ता वेजानू अते कुछ फार्सी लिखता नू विशामिल कीता है क्योंकि इतास एक एहोजा विशा है जी दे विच असी बिना डिरेक्शन तो एक कदम वी नी चाल सकते कुछ टाइम पहलना रिलीज होई मूवी चार सेब जादे दा राइस ओफ बंदा सिंग बहादर आइ थिंक तुसी सब ने देखी होनी है बर तो अनू ए जान के हरानी होगी के ओस मूवी विच ता रियाल्टी दा 50% भी नी दिखाया गया जो तसी है जो खून खराबा ओस सुमें बंदा सिंग बहादर ते सिखा ने अपने सीने ते चेल्या सी ओदे विच ओ जादा तरदा ता उस मूवी विच की ते जिकर ही नी किता गया सो आज इस वीडियो विचे सी बाबा बंदा सिंग जी बहादर होना दा रियली तहास देखांगे बाबा बंदा सिंग बहादर जी नाल जोड़े पहले वड़े वाक्ये नू देखन लई आपा चल दे हैं 13 अप्रेल 1715 दे जम्मू कश्मीर मुश्किल हलाता ना लड़े आज बाबा बंदा सिंग बहादर अते उनना दे 315 सिंग वटास नंगल दी गड़ी विचा के शरन लेंदे हन ओद्रो मुगल राजेवी अनना दा पिछा करदे होए 60,000 दी वड़ी फोज लेके 13 अप्रेल 1715 दी आके गड़ी नू चारे पासें केरा पालन दे हन 13 अप्रेल 1715 दी गड़ी नू चारे पासें केरा नवंबर 1715 तक चल दा है लगाता साथे साथ महीने तक अंदरबंद सिखां दी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जांदी है डॉक्टर विलिम एर्विन अपनी बुक दा लेटर मुगल स्विच एक फारसी लिखारी काफी कांदी बुक सियारूल महताबरीन दा हवाला देके जो दस्दा है ओ पड़के अक्खां विच हंजू आजन दे हन ओ दस्दे है कि सिखां को राशन मुख गया उनना रुखां दे पते खा दे जदो पते वी मुख गये उनना रुखां दिया छिलावी लाके खा लिया जदो छिलावी मुख गया उनना गड़ी दा कावी वडवड के खा लिया ते जदो कावी मुख गया ओ दो उनना दे कोड़े पुखनल मररे सन उनना कोड़ें दा मास वी लाके खा लिया डक्टर सोन सिंग जी अपनी बुक बंदा दा ब्रेव विच एक मुसलिम इता आसकार दा हवाला दे के एक कटना ब्यान कर दे हन ओ दस्दी है कि मैं पोखनल मररे सिखां विच वी बेह साब प्यार विख्या एक सिख पेचिशनल बिमार पे अपने अंतम सा गिन रहा है कोलों लंग दे दूसरे सिख बाद सिंग नू वाजमार के केंदा है बाद सिंग जी मेरे कोल ता उन बहुत काट टाइम बचया है पर अपन वे लड़ाई बड़ी लंबी लड़नी पैनी है तुसी मेरे पट दा मास लाके खालो कटो कर तुसी ता लड़ सकोंगे एगल नोट करन वाली है के पोखनाल मर रहे सिख वी ओस टाइम इनना प्यार सी ते आज कल असी लंगर लेईवी गुर्दवारा साहे वीच लड़ पेनने है गड़ी दे अंदर दे हलात ताइम लंगन दे नाल होर जादा बत्तर हुन दे जान दे हन पिछले चार पंज में हिन्या तो किसे वी सेंग ने अंदा एक वी दाना निकादा जो सेंग पोखते बिमारी नाल शहीद हो चुके हन उनना दे ससकारदा भी कोई इंतजाम नहीं है ते उनना दे लाशां साडरीया हन मरे होए कोड़ियां दे लाशां भी साडरीया हन जिस कारण गड़ी बरदाश्त ना हो सकन वाली समेलनाल पर ही होई है कई तरह दिया जान लेवा बिमारीया फैल गई या हन इस लई फिर आखिरकार 15 दिसंबर 1715 नू बाबा बंदा सिंग बहादर गड़ी दा द्रवजा खुलवा दे हन कुझ सिंग थोड़ा बहुत मुकाबला कर दे हन पर मुगला समने उनना दी पेश नी जन दी ते मुगल फोज अंदर आके पोखनल भी होशी दी हालत विच पए सिंगा नू गिरिफ्तार कर लेंदी है एक गल होर अज गल सिखा नू पता नी की हुंदा जा रहा है जिना सूर में जिना गरंथां दे आपा चर्णा दी तूड़ बराबर भी नहीं हाँ लोग उन्ना ते वी सवाल जवाब करन तो नी हट दे कुझ नीच लोग गुरु गोविन सिंग जी दे लिखे दसम गरंथे किन्तू प्रन्तू कर दे हन आते पिछे जेक कथाकार ने स्टेज ते बैके बंदा सिंग बादर ते वी कई तोम ता लाईया के जे चाली सिंग चमकौर दी गड़ी वीच शहीद हो सकते सन ता बबा बंदा सिंग बादर नुम ये थे लड़के शहीद हो जाना चाहिदा सी बंदा सिंग ने मौत तो डर्दें गड़ी दे दरवाजा खोल दिता पर जे ओ लोग एगल करन तो पहला अपनी भुद्धी ते अपनी रिसर्च ते थोड़ा जा जोर पोंदे ता शायदो एगल ना ही कर दे क्योंके चमकौर दी गड़ी ते गुर्दास नंगल दी गड़ी दिया पगोलिक स्थितियां वीच जमीन समान दा फर्क सी चमकौर दी गड़ी दा दैरा बहुत छोटा सी पर गुर्दास नंगल दी गड़ी दा दैरा बहुत वड़ा सी चमकौर दी गड़ी विच फोज नू साफ साफ हुकम सी कसे हर के कोले कुरां बाई दश ना कुष्टनो कष्टनो बाई दश यानि के उन्ना नू क्या गया सी के गुरू गोविन सिख जी ते उन्ना दे सिंगा नू किवे भी हो सके खतम करना है पर गुर्दास नंगल दी गड़ी विच ओ बंदा सिंग बादर नू गिर्फतार करके चुकोना चोंदे सी गुर्दास नंगल दी गड़ी दा दैरा वड़ा होन करके ओते सिर्फ तीरां ते गोलियां नाल ही लड़या जा सकदा सी ओधों दे सिरकारी का अगजा विच जो हत्यारां दी ब्राम्दगी दिखाई गई है ओ ऐस तरह है 117 तीर कमान तीर एकवी नें 208 बंदुका गोली एकवी नें 117 खुंदियां होियां करपाना 208 टाल अते 355 गत्रे वालीयां करपाना ते यह होन तुसी दसो कहे जितने दूर तो मार करने वले हथ्यारां नाल लड़या जाना सी उत्ते बबाब बंदा सिंग जी उनी बीना तीर ते गोलियां तो किमे लड़ सकते सी ते जो दो सरेंडर करने वाला ने हत्ता हुंदा है ओदो समने वाला ये तैय करदा है के कतल करना है या गिर्फतार करना है उस्तो बाद उन्हानों केस तरह गिर्फतार करके दिल्ली ले जाया गया ते उत्ते ले जाके केस तरह तसीय दे दे के शहीद किता गया पूरे मनुक ही ता आस्दा सब तो ड्रोना ते पे अनक बंजर सी जे सनू उस मूवी विच ता बहुत ज़्यादा काट करके दिखाया गया है आपा उसनू भी डिटेल नाल देखांगे पर पहला चल दे हां जंग्य मैदान विच ते देख दे हां बंदा सिंग बादर दी युद निती ते कुछ वड़ियां जंगी जिततां कुछ छोटियां जितता नाल अपनी नी मजबूत करन तो बाद बंदा सिंग बादर ने पहला वड़ा निशाना समाने नू मिथ्या उस दा मेन कारण ए सी के समाने दे कराने बहुत ज़धा अमीर ते सिद्धी राजने ते पोंच वाले सी ओना दी पोंच दा अंदाज्जा सिर्फ एसे गलतों ही लगाया जा सकता है के समाने दे बाई राज सीकराने नू दिल्ली हकूमत वलो अपनी पाल की ते अंगरखक रखंदा अधिकार दिता गया सी यानि के जे अज़ दे इस आबनाल देख्या जावे तां इको शेर दे बाई परवारानू सरकार वलो जेड स्क्योर्टी दिती गई सी हुन ए सवाल उठना वी लाजमी है के एनी स्पेशल फैसलिटीज देन दा कारण की सी असल विच समाना सेद मुसल्माना दा शेर सी सेद मुसल्मान अपने अपनू मुमत साब दी बेटी हजरत फात्मा दे परिवारनाल जोड के वेख दे हन ते इसलाम दी राजपरनाली दे अंसार दो तरह दे जलादा दा जिकर मिलदा है एक हुन दे हन आम जलाद जो आम जुलम करन वाले नो सजा दिन दे हन ते दूसरे हुन दे हन सेयद जलाद सेयद जिलाद एक उच्चे ओदेदा तार्मिक व्यक्ति हुनदा है जिसनो ए अधकार हुनदा है कि जे कतल होनवाला कैदी माफी मंग के इसलाम विच शामिल होना चावे ता सेयद जिलाद उसनो कलमा पढ़के इसलाम विच ले आ साकदा है एसले शिरिगुर्ट एक बादर जिनो शहीद करन वाला जलाद सेयद जलालू दीन शोटे सहब जादे नो शहीद करन वाले शाशन बेग ते बाशन बेग ते अनांदपुर सहब जाके औरंग जेब वलो चूटी कस्म खान वाला काजी ए सारे समाने दे ही रहन वाले सी एक ता इनना दा ओदा समाज विच बड़ा उच्चा सी दूजा जलादा तो लोग की वैसी दुखी रहन दे सन इसली इनना नो इननी टाइट सिक्योर्टी दित्ती गई सी एसली फिर बाबा बंदा सिंग बादर ने समाने नो चुणया क्योंकि समाने विच वज्जे जित दे नगाड़े दी वाज सरहांद तो लाके दिल्ली तक गूंजनी सी बंदा सिंग बादर ने बड़ी वड़ी त्यारी खिच के समाने ते हमला किता पर समाने दी फोज ने अंदाज़े दे उन सार जंग नहीं लड़ी ते बोगत छेतीय दिन की सिवकाद शाले होन बाबा बंदा सिंग बादर दा अगला निशाना सरहांद सी जिते छोटे सैब जादे नो शहीद कीता गया सी सरहांद दा परबाव दिल्ली ते समाने तो भी कई गुणा वद सी क्योंकि ये ओस समेधा एक बहुत वड़ा वपारिक नगर सी जो दिल्ली राज़ी कमाई दा एक वड़ा जरिया सी कहा जन्दा सी के जे समाने दा सेरपीड होवे ता दिल्ली नू बखार चट जन्दा सी सरहांद दे हकम वजीर खान कोल बाबा बंदा सिंग बादर तो कई गुणा वड़ी फोज लाम लश्कर ते हतियार सी फेर वी शांदार युद नीती दे दमते बाबा बंदा सिंग बादर ने केस तरह वजीर खान नू मात दिती सिंगां दी समाने विच जित दे दोव डेकारन जो इता आसकारन दी समझ विच ओंदे हन ओ ऐस तरह हन जदो युद नीतियां दी गल चल दी है ता गुरु गोविन सिंग जी दी एक युद नीती हारी ते आसकारन नू लिखनी पन दी है ते ओही गुर्ण नदेड तो चल दे समें दसम पिता ने बंदा सिंग बादर नू भी सिखाया सी के हमेशा जंगे मिदान दी चोन आएस से ली फिर बाबा बंदा सिंग बादर ने सिद्धा सरहन द शेयर ते हमला करन दी था चपड चिडी दे मिदान नू जंग दे ली चुनया ते उत्थे जाके अपनी फोज दा पड़ा लगाया दा लेटर मुगल्स बुक दे अकोडिंग इस मिदान दा पहला नाम शपड चिडी सी शपड यानि के पाणी दा तलाव ते चिडी यानि के दरकता दा समू जो के होली होली नाम बदल के चपड चिडी हो गया जंगे मिदान वीच पहला पहुंचन दे कारण बाबा बंदा सिंग बादर ने जगा वी अपने उनसार चुनी ते पाणी दे सोर्स नुवी अपने अधिकार वीच ले ले लिया जिस कारण मुगल फोज जंग शुरू होन तो पहला ही बैक फूड ते आ गई दूसरा वड़ा कारण जे तुसी कदी नोट किता होए ता सिखा ने कदी किसे वी जंग वीच हाथियां दी वार एलिफेंट्स दी वर्तो नहीं कीती डॉक्टर सुरेंदर सेंग जी दी लिखी होई हिस्ट्री दे एक बड़ी मशूर बुक है हिंदू इतहास हारों की दास्तान इस बुक विच हिंदूस्तान दी ये कई वड़ियां जंगा मिच हारदा कारण चितरंगणी फोज नोँ दस्या गया है चितरंगणी फोज ओन दी है जिस विच सब तो अगे हाथियां दी पाल रखी जान दी है ते जदों समने दुश्मन फोज दीयां तोपा चाल दी हन तोपा दी अवास ते गोलेयां तो डर दे हाथी अपनी फोज नों मिद्दे होई वापस पाज जान दे हन पर ए बुखता हुणे 10 साल पेला इं पबलिश होई है, ता सिख्गा ने ए युद्धनिती कितों सिख्गी? सिख्गा ने ए युद्धनिती सिख्गी है गुर नानक साहिब दी बाणी विच्चों. गुर्णानक साहिब ने एक जंग वेखी सी, बाबर ते लोदी सरदारां दी, ते उसदा नचोड गुरु साहिब ने एस तरह कड्या है मुगल पठाना पही लडाई, रण में तेग वगाई, जद इने तोपक तान चलाई, उनने हस्त चडाई यानि के मुगल ते पठाना दी लडाई विच, जद एक ने तोपक चलाईया, तो दूसरे दे हाथी वापस पाज गए ते आओ हुन चलिये चपड चड़ी दे मदान विच, ते वेखिये के सिंगा ने बिणा तोपक तो केस तरह इस युद्ध निती दी वर्तो करके अपनी सब तो वड़ी जंगी जित हासिल किती, जिस नू उस मूवी विच तोड मरोड के पेश किता गया है इस जंग विच वजीर खान ने सब तो गे अपनी तोपां रखिया सी, तोपां तो बाद उसने अपने वर एलिफेंट्स नू ते नाद किता सी, ते हाथियां दे पिछे जिहाद दे नाम ते कठी किती गे 99,000 दी विशाल फोल्च सी, ते पैदल फोल्च दे दोनों पासे को और सवार रखे गए सी, बाबा बंदा सिंग बादर ने युद मिंदान विच पहला फोल्चन दा फैदा लेंदे होए, सब तो वदिया जगा चुणी सी, ते नेड़े दियां कुछ उचियां जगा ते अपने तीरंदाज तिनाद कार देते सी, जिन्ना ने जंग शुरू ह सब तो पहला तोपचिया नो अपना निशाना बनाया, ते ओना दे खतम उन्दियां ही, सिंगा ने तोपां ते कबजा कर लेया, ते फिर ओही मुगली तोपां मुगल फोज वाल मोड के हाथियां ते गोले वर्साए गए, ते योजना मताबिक हाथि अपनी फोज नो बेद दे होई वापस पाज गए, पर मुगल कोड सवारा ने बड़े ही वधिया तरीके नाल मुकाबला कीता, उनना पैदल सेना नल रलके काट गिंडती दी सिखान दी फोज दे दबा पोना शुरू कर दिता, बंदा सिंग बादर ने अपनी फोज दा पत्ची प्रसेंट हिस्सा एक पहाडी दे पिछे लिको के रिजर्व रख्या होया सी, ते जदो सिखान दी फोज कमजोर पेंड लगी, ते इस पच्ची प्रसेंट फोज ने मदान वेश तावा बोलके, मुगल सेना वेश पगदर पैदा कर दिती, ऐसी दुरान वजीर खान ते उस दे कुछ मुक जर जिस दा जिकर मातर ही किसे दा वी दिल देहलों ली काफी है, 15 दिसंबर 1715 नू बाबा बंदा सिंग बादर नू गिर्फतार करन तो बाद जमू दा हाकम दिल्ली वाल एक चिठी लिखता है, के बंदा सिंग बादर नू फड़ लेया गया है, होने इस दा की किता जावे, ज जदों दिल्ली दे बादशा फरक्षियर नू एक खबर मिल दी है, के उस दा सबतो वड़ा दुश्मन फड़ेया गया है, ताओं खोशो के हाती दे बैके दिल्ली दे बजारा मिच सोनने दे सिक्क्यां दी वर्खा करदा है, अते अल्ला दा शुकर करली उस दिन दो नमाज जा वद पड़दा है, वापस सनेहा पेजदा है के बंदा सिंग बादर नू तुरंत दिल्ली पेश किता जावे, जमूदे हाकम जकरिया कान नू कहनदा है, के पामे तु फरक्षियर दा सबतो वड़ा दुश्मन फड़के दिल्ली ले जा रहा हैं, पर पैणिया ते नू गए नू लानता ही ने की कहेंगा जाके कि 60,000 दी फोज लेके 8 मिने तक केरा पाई बेठा रहा ते अंदर लड़न वाले कौन सी आतें सुपजा सिंग जिना कोल खान देली रोटी नी पीन देली पाणी नी लड़न देली हत्यार तक नी अगो जक्रिया खान पुष्टा है के फेर की किता जावे केंदा सिक्का दी गिंती विदाई जावे ओसी समय एक हुकम जारी किता गया नानक प्रस्ताबा बेयंत बाग कतल रसानंद यानि के जित्थे किते वी गुरु नानक नू मनन वाला सिक दिखे उसनू कतल कर देता जावे इस तो बाद ओ खूनी खेड गया इत्थों तक के सिक्क बीबियां दे सिर्वी कटके नेजियां दे टंग दिते गए ताँ जो ए लगए कि सिक्क नोजवाना दे ही सीस हन। इस तो बाद एक काफला एक वार फेर दिलीवल रवना होया पर हुने काफला मनों के तास्दे सब तो बेर हैमी परे ते खुनी मनजर विच बदल गया सी। उस काफले दा जिकर करन तो पहला मैं तो अडे चरना विच एक भेंती करना चाहूंगा कि स्क्रीन ते सिर्फ तस्वीरां उके रियां जा सकतिया हन। एहसास नहीं ते जे तुसी उस एहसास नूँ उस कौबनाक मनजर नूँ फील करना चाहूं चुरुवात विच तेन हजार सिक्षां दे सरवड के नेजयां ते टंगे होया सी। उस तो बाद 700 वड़े वड़े गड़े सिखां यां लाशान नल परे होया सी। अस दे ठीक पिछे 724 सिंगा नूँ जंजीरा विक बनके गड़ें ते खड़ा किता होया सी। उस दे बाबा बंदा सिंग बहादर जी जो हार के वी नहीं सी हारे उन्हों एक हाथी दे उपर एक पिंजरे विच कैद करके खड़ा किता गया सी मखोल उडोन लई बाबा बंदा सिंग बहादर नू सुहे लाल रंग दी शाही पशाक पे नहीं गई सी बाबा बंदा सिंग बहादर जी तो अड़ी करनी नू नमस्कार है विरागी ता हर रोज कई जम देते कई मर्दे हन जे तुसी भी विरागी ही रह जान देता ता नू किसे ने नहीं सी पुछना पर अज तानगुर गोविन सिंग जी दा थापडा लेके जो महान कारज तुसी कर्व खाया है उस तो बाद हुन रेंदी दुनिया तक तो अड़ा नाम सोनके सिखांदा सेर्फ फकर नल उच्चा हुंदा रहुगा इस तो बाद बाबा बंदा सिंग बादरते उनना दे साती सिंगा नू केस तरह दिल्ली ले जाके तसीहे दे दे के शहीद किता गया ओ अपां इस वीडियो दे सेकंड पार्ट विच देखांगे वैसे तां हर शेहिद्धा बलिदान महान हुंदा है अपां उसनू कंपेर नहीं कर सकते पर जे शरीरिक रूप नल वेख्या जावे तां बाबा बंदा सिंग बादरदी शेहिद्धी सिख कोमदियां सब तो दर्दनाक शेहिद्धियां विचो एक है जिसनू अगेन एक वीजी विच पता नी क्यों लुकोण दी कोशिश कीती गई सी सो जानागे ए सब अगले वीडियो विच अपना कीमती समा साधेनाल भितोन लई वीडियो नू लाइक करके अगे दब के शेयर करन लई दुजियां तो चैनल सस्क्राइब करोन लई आप सब्दा लख लख तानवाद जान तो पहला कमेंट बोक्स विच वाहेगुर जी लखके अपनी हाधरी जरूर लवायो वाहेगुर जी का खाल सा वाहेगुर जी की फते